राश्ट्र पिता है गांधी जी महत्मा है गांधी जी साबर मती के सिंत भी कहलाते है गांधी जी बिना शस्त्र उठाए देश को आजादी दी अहिंसा की राह पर चले सदा गांधी जी महत्मा गांधी जी बच्चों आज में तुम्हें एक महत्मा पूर्ण पार्ट पढ़ाने वाली हूँ जानते हो कौन सा? ये अपने राश्ट्रिय नेताओं के बारे में हैं मोहन मेरी बात ध्यान से सुनो मैडम आज आप पहले किस के बारे में वताएंगी? हमारे राश्ट्र पिता महत्मा गांधी के बारे में हाँ सही जवाब चलो अब शुरू करते हैं लेकिन पहले में तुहें इस नेता के जीवन के कुछ महत्वपूर्ण छाय चित्र दिखाना चाहूंगी उनका पूरा नाम मोहन दास करमचन गांधी था वे एक विज़ाई अहिंसक योद्धा थे अहिंसा मतलब इसका मतलब है किसी को चोट पहुँचाए बिना या हिंसा का प्रयोग किये बिना क्या तुम जानते हो उनका जन कहां हुआ हाँ पोरबंदर में बिल्कुल सही उनका जन 2 अक्तुबर 1869 में हुआ अपनी स्कूल के शिक्षा पूरी करने के बाद वे इंग्लंड में कानून की शिक्षा हसिल करने के लिए गए तब वे 18 साल के थे इसका मतलब वो वकील थे? हाँ वे एक लोग प्रय वकील थे उन्होंने 3 साल भारत में और 20 साल साउथ अफरिका में वकालत की आज मैं उनके जीवन की कुछ महत वो पुरण घटनाई बताऊंगी जब कांधी जी स्कूल में पढ़ रहे थे एक दिन शालिय निरिक्षक उनकी स्कूल में आये अब मैं कुछ अंग्रेशी शब्द कहूंगा तुम सभी को ने लिखना है लिखते समय मोहन को एक शब्द का स्पेलिंग नहीं आ रहा था मोहन अगर तुम नहीं जानते तु तुमारे दोस्ते नकल कर लो लेकिन मोहन ने नकल नहीं की सभी छात्रों ने स्पेलिंग लिखे सिवाए मोहन के मोहन के अध्यापक उनसे गुसा हो गए मोहन को बहुत तुख हुआ फिर भी वो सोचता रहा कि उसने जो भी किया सही किया दूसरी घटना में एक बार मोहन ने धुम्रपान शुरू कर दिया और उसके लिए उसने कर्ज लेना और चोरी करना शुरू किया जैसे ही कर्ज बढ़ता गया उसे चुकाने के लिए उसने अपने घर से अपने भाई का एक सोने का गहना चुरा कर अपना कर्ज चुका दिया लेकिन वो खुद को अपराधी महसुस कर रहा था उसी दिन उसने ठान ली कि वो जीवन में कभी चोरी नहीं करेगा उसने ये सारी घटना एक कागस पर लिखकर अपने पिता को दी जब उसके पिता ने वो पढ़ा उन्होंने बिना कहे उस कागस को फार दिया मुहन को बहुत दुख हुआ उसकी आँखों में आशु आ गए उसी दिन उसने ठान ली कि वो अपने जीवन में सिर्फ सत्य ही कहेगा साउथ अफरिका की एक घटना ने गांधी जी का जीवन ही बदल दिया साउथ अफरिका में भारती लोगों से बहुत बुरी तरह बरता किया जाता था सभी भारतियों को कुली कहकर पुकारा जाता था एक दिन गांधी जी रेलवे के प्रतन दर्जे से सफर कर रहे थे तभी एक येरोपियन वहाँ आया एक सैनिक ने उन्हें बाहर फेग दिया उस कड़ा के किठन में उन्होंने सारी राद गुजारी लेकिन इसी घटना ने गांधी जी के मन में सत्याग्रह के बीज वो दिये अगले दिन उन्होंने अपनी याता जारी रखी आगे मुसिवट टालने के लिए वे कोचमन के पीछे बैठे लेकिन जब अफसर वहाँ आये लेकिन गांधी जी ने मना किया उस अफसर ने उन्हें मारना शुरू किया लेकिन अन्य यात्री बीच में आ गए और उन्होंने गांधी जी कोचमन के पीछे बैठने दिया इस घटना के बाद गांधी जी ने लोगों की सभा बुला कर एक समिती स्थापन करने का प्रस्ताव रखा उन्होंने लोगों को जागरित करना शुरू किया गांधी जी ने अहिंसा और सत्याग्रह के प्रयोक से भारत को स्वतंत्रता दिलवाई प्रोंब लोगों कर दो कि भारत को से जी एक समिती स्थापन कर दो जागर।